हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अनुजा और आपका स्वागत करती हूं lovewithasrology में। दोस्तों, किसी को मुलाकातों में, किसी को किसी की बातों से, किसी को किसी के अंदाज से, अदा से, स्वभाव से प्यार हो जाता है। लेकिन कई लोग ऐसे भी हैं जिनको पहली मुलाकात में ही प्यार हो जाता है। Yes, you heard it right, I am talking about love at first sight. Sound so romantic ना? लेकिन लव एट फर्स्ट साइट की प्रॉब्लम यही है कि ये नहीं पता चलता इसमें कितनी रियलिटी है और कितना इमेजिनेशन है। क्या लव एट फर्स्ट साइट उम्र भर टिक पाता है या ये सिर्फ एक टेम्प्रेरी अट्रैक्शन होता है? इन तमाम सवालों का जवाब देने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है famous love analyst and relationship expert Acharya Satish ji. तो चलिए उनका स्वागत करते हैं। नमस्कार आचार्य जी, lovewithasrology में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, धन्यवाद आपका।
दोस्तों, अगर आपके मन में भी, आपके भी दिमाग में कोई भी कंफ्यूजन है अपने प्यार को लेके, तो बिना देर करे बस फ़ोन उठाएं और इन नंबर्स पे कॉल करें जो आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, ताकि जल्द से जल्द आपकी बात आचार्य जी से हो जाए। आचार्य जी, आज हम स्पेशली बात कर रहे हैं लव एट फर्स्ट साइट की, पहली मुलाकात में प्यार हो जाना।
हम्म हम्म। जी,
तो प्यार, आप हमेशा कहते हैं कि ये इतना डीप टॉपिक है कि इसको you know एक मिनट में समझना बहुत मुश्किल है, मैं आज तक नहीं समझ पाया।
बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है।
तो इसके लिए कौन से प्लैनेट्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि किसी को एक ही मुलाकात में प्यार हो जाए?
हाँ, देखो अनुजा कि मैं ही नहीं, पूरे विश्व में अभी तक प्यार को संपूर्णता से कोई समझ नहीं पाया।
जी।
बड़े-बड़े ग्रंथ लिखे गए, बहुत सारी कहानियां। हमारे यहाँ तो जो प्रेम के आइकन है भगवान कृष्ण और राधा, उनके बारे में कथाएं करते करते सदियां बीत गई हैं, लेकिन अभी तक हम संपूर्ण नहीं कर पाए उस बात को।
हाँ। जी।
एक्चुअली ज्योतिषीय आधार पर एक तो वीनस, मतलब जो संपूर्ण प्रमुख और राजा ग्रह है इस विषय का, उस वो है शुक्र। शुक्र ग्रह इस पूरे के पूरे सब्जेक्ट को कंप्लीट करता है। अब व्यक्तिगत रूप से अलग-अलग लग्न, अलग-अलग ग्रह नक्षत्र व्यक्ति का व्यक्तित्व बनाते हैं। जैसे कुछ लोगों को हर एक चीज बहुत जल्दी में चाहिए होती है, कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा पेशेंस होता है कि उन्हें पता है सब ठीक है, उसके बावजूद वो थोड़ा वेट करेंगे।
जी। वेट करेंगे,
कुछ लोग हर एक चीज़ में असमंजसता में रहते हैं, पता नहीं ठीक है नहीं है, कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं।
क्या करें क्या नहीं करें।
तो डिपेंड ऑन, मतलब जितनी सारी, जैसे बारह लाख राशियां हैं और बारहों को फिर से बारह बार काटा जाता है, अगेन फिर ऐसा हर बार बारह बार किया जा सकता है। तो कई हजार टाइप के स्वभाव हैं, कई हजार टाइप के नेचर हैं, किसी को कुछ पसंद है। जैसे बहुत सारे ऐसे आ, महिलाएं और पुरुष हैं जिन्हें अपने से बहुत छोटे लोगों से आकर्षण होता है, उन्हें सिर्फ और सिर्फ छोटा व्यक्ति, सिर्फ छोटा व्यक्ति मिला, वो प्यार नहीं भी करता, उसने झूठ मूठ भी बोल दिया, उसकी हजार गलतियां माफ है, बस वो एक चीज बहुत है, पर्याप्त है।
जी। आकर्षण हो जाता है। बस वही। आचार्य जी, प्यार के इन पहलुओं को हम आगे भी डिस्कस करेंगे, लेकिन कॉलर्स लगातार कॉल कर रहे हैं, तो आपकी आज्ञा हो तो हम एक कॉलर से बात करें।
जी एकदम स्वागत है।
Hello,
Hello,
welcome to love with astrology. आपका नाम?
जयंती,
जयंती जी, कहाँ से बोल रही हैं आप?
कोरापुट उड़ीसा से बोल रही हूँ।
बताइए अपना डेट ऑफ बर्थ बताइए जयंती जी।
मेरा मेरा पति पति दूसरे एक लड़की के साथ मेडिकल अफेयर है। हमारा बारह तेरह महीना हो गया, तेरह साल हो गया हम दोनों आ, साथ है, लव करते थे बारह साल से। अभी शादी करके एक बेटा है चार साल चार महीने का, और वो दूसरे लड़की के साथ बात करते हैं। मैं जान
आप कहाँ, असम से हैं उड़ीसा से हैं?
उड़ीसा से बोल रही हूँ, कोरापुट उड़ीसा से बोल रही हूँ।
उड़ीसा से। बहुत स्वीट लोग होते हैं भाई आसाम और उड़ीसा के। डेट ऑफ बर्थ बता दें अपनी प्लीज़।
उन्नीस उन्नीस मई नाइनटीन एटी नाइन,
टाइम बता दीजिए।
टाइम ना नौ से दस पी एम, कंफर्म नहीं,
चलेगा। कहाँ जन्म हुआ
कोरापुट में।
बेटा? ये तुम्हारे गन आ, पिछले जन्म का कुछ थोड़ा सा दोष है इस कुंडली में, जिसकी वजह से ऐसी परिस्थितियां बन रही हैं। दूसरा, तुम्हारे मैके साइड में जो कुल देवता कुलदेवी होते हैं वो रुष्ट हैं, बहुत दिनों से उनकी पूजा उपासना साधना ठीक से नहीं की गई, विवाह के समय भी उनका जो अंश निकलता है वो नहीं निकाला गया। ऐसी परिस्थिति की वजह से आपका दाम्पत्य जीवन में ये तकलीफ आ रही है। यद्यपि आपका पति अपनी जगह ठीक था अभी तक, लेकिन जो सामने वाला पक्ष है वो बहुत ज़्यादा चालाक है, वो बहुत ज़्यादा चतुराई के साथ में अपना काम कर रहे हैं और उनके मन को अपने वश में करने की बहुत सारी षड्यंत्रों का भी उपयोग किया गया है। ये सारी की सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। आप बहुत सहज हैं, सरल हैं, आपका अपना जीवन बहुत मधुरमय होगा। ये थोड़ा सा स्पेस था बीच का जिसमें आपको कष्ट मिलना ही था। आपका बेटा जन्म लेने के बाद जब सात साल का हो जाएगा तब तक की दिक्कत दिखती है। ये सात सालों का बीच का अंतराल थोड़ा लंबा है, इसे सहन करने की आपको क्षमता मिले, भगवान जल्दी से आपकी मदद करें, इसके लिए कुछ उपचार करने होंगे आपको। उपाय नोट कर लीजिए प्लीज़। एक तो आपको अपना बेडरूम बहुत क्लीन, बहुत साफ सुथरा रखना है। आपको खुद को सौंदर्य प्रसाधन में कंप्लीटली युक्त रहना है, जितना ज़्यादा हो सके अपने आप का ध्यान रखें। दूसरा एक काम, आपको चंदन का इत्र लगाना है। तीसरा काम, मंदिर में घी दान करना है, नमक का पोछा लगाना है। भगवान शिव की एक ऐसी मूर्ति पारे की खरीदिएगा जिसमें भगवान शिव और माता पार्वती का दोनों का आधा आधा शरीर होगा, उनकी पूजा करें, उनके सामने शिव चालीसा का पाठ करें। दिया जलाएं देसी घी का, उसमें थोड़ी सी मिश्री डाल करके जलाएंगे तो आपको बहुत जल्दी लाभ होगा। और हाँ, यदि आप अपने गले में प्रेम कवच धारण कर सकती हैं तो विश्वास मानिएगा बहुत कम समय में परमात्मा की कृपा से आपका अपना जीवन मधुरमय होगा और शायद आपका अपना पति जिसे आप दूर महसूस कर पा रही हैं वो बहुत जल्दी आपके साथ होंगे। ठीक है बेटा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
हाँ जी। धन्यवाद।
जी।
Thank you, thank you for calling.
हाँ जी।
दोस्तों, अगर आपके मन में भी कोई सवाल है, कोई दुविधा है, तो बिल्कुल परेशान मत होइए और उसको बढ़ने मत दीजिए। बस फ़ोन उठाइए और इन नंबर्स पे कॉल करिए जो आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। आचार्य जी, अ, हम बात कर रहे थे लव एट फर्स्ट साइट के बारे में और आप हमें जस्ट बता ही रहे थे कि कई बार ऐसा होता है कि किसी भी उम्र में प्यार हो जाता है और अपने से बहुत छोटा हो या अपने से बहुत बड़ा हो, जहां उसकी कोई गलतियां गलतियां नहीं दिखती हैं या कोई भी कमियां कमियां नहीं दिखती।
जी। हम्म। जी। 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 जी।
तो यही मैं ये जानना चाह रही थी कि जब किसी भी एज में प्यार होने के चांसेस रहते हैं या जिसे हम प्यार समझ लें, तो ऐसे में, अ, कॉम्प्लिकेशंस भी बहुत आ जाते हैं, डिफ़िकल्टीज आते हैं, तो इसमें एस्ट्रोलॉजी हमारी क्या मदद कर सकती है?
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। आ, अनुजा, ज्योतिष ही मदद कर सकती है, क्योंकि ये आपको सबसे पहले तो वो दिशा दिखाती है जहां से आपको काम होगा, क्योंकि यहाँ पर कल, आज और कल की बात हो रही है।
जी। जी।
कल क्या हुआ था, आज क्या हो रहा है, कल क्या होगा, इसकी कंप्लीट रिपोर्ट निकालने की एक विधा का नाम ज्योतिष है।
होगा। जी।
तो सबसे पहले तो हम आज वर्तमान में हैं, कल उस रिलेशन के साथ होंगे या नहीं, ये ज्योतिष पहले बता देती है।
जी।
होंगे तो कैसे होंगे और क्या प्रॉब्लम है, उसे फुलफिल करना बहुत आसान होगा फिर। क्यों? क्योंकि आपको कंप्लीट वे पता चल गया है, आपको ये मालूम है कि कल ये ठीक होगा या नहीं, आपको पता है तो आप प्लान अच्छा कर सकते हैं।
जी।
अगर आपको पता हो कि आपके घर में दस लोग भोजन करने आने वाले हैं तो आप प्लानिंग अच्छी कर सकते हैं।
जी।
अचानक लोग आ जाए तो थोड़ा मुश्किल होगी, थोड़ा अव्यवस्था होगी।
मुश्किल हो जाए। राइट।
तो वो जो अव्यवस्थित जीवन है उसे सुव्यवस्थित करने के लिए ज्योतिष का साथ लेना आवश्यक है।
बिल्कुल बिल्कुल, एक अनस्टेबिलिटी को एस्ट्रोलॉजी आप स्टेबलाइज कर देती है, इसको सही तरीके से।
जी। हम्म, स्टेबलाइज करती है कंप्लीटली।
आचार्य जी, आपकी इजाज़त हो हम नेक्स्ट कॉलर से बात करें।
एकदम स्वागत है।
हेलो।
हाँ जी।
हाँ जी, welcome to love with astrology. आपका नाम?
नमस्ते मैडम, मैं साक्षी बात कर रही हूँ बैंगलोर से। नमस्ते गुरुजी।
करें।
नमस्कार जी, कैसे हैं आप?
अ, मैं बिल्कुल अच्छी हूँ गुरुजी। मैं आपको थैंक यू बोलना चाहती थी, दिल से गुरुजी थैंक यू बोलना चाहती थी, क्योंकि मेरे साथ फाइनेंशियल प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा थी।
जी। हम्म।
मेरे हस्बैंड की जॉब नहीं थी, मैं बहुत परेशान थी, बहुत जगह मैंने पैसे भी इन्वेस्टमेंट किए, बट मुझे किसी ने आपका नंबर सजेस्ट किया, मेरी फ्रेंड ने मुझे बताया आपके बारे में। मैंने आपकी संस्था में कांटेक्ट किया आज मैं छः महीने से आपके टच में हूँ गुरुजी और मैंने जो भी आपने मुझे रेमेडीज दी मैंने सब किए। और आज मेरे हस्बैंड की बहुत अच्छी जॉब भी हो गई है तो गुरुजी मैं आपको चरण एक्सप्रेस करके आपको थैंक यू थैंक यू बोलना चाहूँगी बहुत दिल से मेरी पूरी फैमिली की तरफ़ से।
बहुत बढ़िया, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत साधुवाद। जी जी जी, बहुत धन्यवाद, बहुत साधुवाद।
जी।
ईश्वर आपको और महत्वपूर्ण पद पे पहुंचावे, आपके पति को बहुत धनाढ्य करे और आपको बहुत सारा सुख प्रदान करे।
जी जी जी। जी जी। जी जी thank you thank you so much Guruji.
जी जी, धन्यवाद।
Thank you for calling, thank you.
Okay thank you madam.
दोस्तों, अगर आपके मन में कोई भी परेशानी है और आप भी जल्दी जल्दी गुरुजी को थैंक यू कॉल करना चाहते हैं तो उसमें बिल्कुल मत कतराइए, बस फ़ोन उठाना है और उनसे अपनी प्रॉब्लम शेयर करनी है। नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर ऑलरेडी मौजूद हैं। आचार्य जी, जब हम लव एट फर्स्ट साइट की बात कर रहे थे तो मैं ये जानना चाहूँगी कि कैसे डिसाइड करें इसमें आगे बढ़ना चाहिए या नहीं, क्या ये लव मैच्योर हो सकता है या नहीं?
हम्म हम्म। देखिए, ये तो केवल लब की बात नहीं, कोई भी काम करने में आपको एक सही दिशा समझने वाला, एक सही मार्गदर्शक चाहिए ही चाहिए लाइफ में, क्योंकि प्रेम क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण कार्य है भाई। आप ऐसा कुछ करने जा रहे हैं, ये एक ऐसी यात्रा है जो आपको या तो संपूर्णता से कंप्लीट कर देगी या तो हंड्रेड परसेंट बर्बाद कर देगी।
जी, बर्बाद कर
तो ये एक ऐसी यात्रा है जिसमें निकलने के पहले आपको फ्यूल, गाड़ी के टायर और ड्राइवर सब कुछ कंप्लीटली चेक कर लेना चाहिए, तभी आगे बढ़ना चाहिए।
श्योर होना पड़ेगा। बिल्कुल बिल्कुल।
और इसमें बहुत आवश्यक है, जिस प्रकार से अर्जुन ने अपनी रथ का बागडोर भगवान कृष्ण के हाथ में दे दी, जो हमारे प्रेम के आइकन है, वो उनको ही अगर आप ये बागडोर दे दें या आप किसी गुरु को अपनी बागडोर पकड़ा दें तो हंड्रेड परसेंट आप सही दिशा में पहुंच पाएंगे।
हम्म।
क्योंकि एक शब्द में ऐसा कह पाना, क्योंकि हर एक लग्न अलग है, सबका व्यक्तित्व अलग है, सबकी कर्मावली अलग है, सबके ग्रह नक्षत्र अलग है, किसने किस परिस्थितियों में जन्म लिया है वो अलग है, किस दिन आपका प्यार हो रहा है वो अलग है, किस व्यक्ति विशेष से है प्यार है, आकर्षण है, क्षणिक है, थोड़ी देर के लिए है, सामान्यता है, क्योंकि हर व्यक्ति अलग-अलग थिंकिंग का है, तो डिपेंड करेगा।
जी। जी। बिल्कुल। जी।
ऐसे थाउजेंड टाइप ऑफ नेचर्स हैं जिन पे आप देख सकते हैं ज्योतिषी आधार पर।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी
आचार्य जी, तो देखते हैं हमारे अगले कॉलर किस व्यक्तित्व के हैं और उनकी क्या समस्या है।
जी बिल्कुल, स्वागत है।
Hello, welcome to love with astrology.
Hello
आपका नाम?
पूनम।
पूनम, कहाँ से बोल रहे हो आप?
मैम मैं दिल्ली से बोल रही हूँ।
नमस्कार, कैसी हैं आप?
ठीक हूँ मैं, आप कैसे हैं?
एकदम बहुत बढ़िया। जी बताइए।
अच्छा जी, मेरी शादी को बारह साल हो चुके हैं और अभी कोई बेबी नहीं हुआ है।
जी डेट ऑफ बर्थ बता दीजिए।
बाईस नवंबर
हम्म हम्म
उन्नीस सौ इक्यासी।
टाइम बताइए।
सुबह छः सवा छः के बीच का है।
कहाँ जन्म हुआ?
दिल्ली का ही है।
जी। आ, दो बातें बेटा इसमें, एक तो तुम्हारे कुंडली में संतान सुख दिखता है, इसलिए आप खुश हो जाइए कि आपको संतान होगी ही। हाँ, थोड़ा विलंब से दिखता है। आपके अपने सप्तमेश में बल कम है, मतलब इसका सीधा का सीधा संबंध आपके अपने पति से है। आपके पति का जो शारीरिक बल है वो कम है, मेडिकली आपको उनको चेकअप कराना चाहिए। अगर आपको मतलब डॉक्टर की सलाह ली है आपने तो उसका इलाज आपको कराना ही होगा। पति नहीं जाते तो भी आपको किसी न किसी से कंसल्ट करना होगा, क्योंकि उनकी साइड से थोड़ी प्रॉब्लम आती दिखती है। और जब तक वो चीज़ें ठीक नहीं होंगी तब तक संतान होने में थोड़ा प्रॉब्लम आएगी। आपके ससुराल पक्ष में जहां आपका विवाह हुआ है उस पक्ष में थोड़ा सा इस प्रकार का दोष भी है कि या तो संतान पहली वेरी फर्स्ट संतान नहीं रहती, या तो बहुत विलंब से होती है, और या तो पहली संतान का सुख नहीं मिलता।
हाँ हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा कोरिएट कीजिएगा अपनी चीज़ों के साथ में।
पंडित जी इलाज तो बहुत करा लिया, ससुराल भी छोड़ दिया, मायके में रहती हूँ मैं इस वजह से ही।
नहीं, इस वजह से छोड़ना नहीं है कुछ, इस वजह से चीज़ों को जोड़ना है। छोड़ने से चीज़ें नहीं बनती, चीज़ें जोड़ने से बनती हैं। कोशिश कीजिए कि हम उसका समाधान निकाल सकें।
क्योंकि ये प्रॉब्लम हाँ जी।
आध्यात्मिक स्तर पर भी इस चीज़ को ठीक किया जा सकता है। रामायण में एक उपाख्यान है कि राजा दशरथ को बुढ़ापे में बच्चे हो गए और यज्ञ और पूजा कराने से हो गया।
हाँ जी।
पुत्रेष्ठि यज्ञ करावे, भगवान कृष्ण के बाल स्वरूप का दर्शन करें, बाल स्वरूप की पूजा करें, संभव हो सके तो संतान गोपाल का यज्ञ करावें, संतान गोपाल का पाठ करें, सहस्त्रार्चन करें भगवान कृष्ण का। जितनी ज़्यादा उनकी सेवा करेंगे उतनी जल्दी ये सब चीज़ें आपकी बेहतर हो जाएंगी। दूसरा एक काम, जहां भी सर्प पला हो या जो लोग सपेरे होते हैं ना, जो सांप लेके घूमते हैं, उनको जरूर कुछ न कुछ दान करें।
हाँ जी।
जब भी आपको दिखे कहीं पर भी कोई सपेरा, तो उसे आप कुछ जरूर खाने को दें।
हाँ जी।
उससे पूछें कि आप सांप को क्या खिलाते हैं, अगर वो कुछ दे सकते हो, कोई अलग टाइप की मिट्टी या कोई चीज़ खिलाते हैं वो, वैसी अगर कोई चीज़ आप दे सकते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। और यदि किसी सपेरे से सांप लेकर के जंगल में छोड़ा जाए तो ये संभावना और भी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी।
हाँ
और अभी तो आयुर्वेद में बड़ी सारी दवाएं दवाइयाँ आ गई हैं, तो आप थोड़ा-थोड़ा हस्बैंड को कुछ दवाइयाँ भी दीजिए और ये उपचार कीजिए। परमात्मा ने चाहा तो आपको संतान होगी ही।
पूनम, थैंक यू आपने कॉल किया शो पर और आचार्य जी से आपकी बात हो गई है।
ठीक है पंडित जी।
आप आप अपनी टेंशन बिल्कुल यहीं दूर कर दीजिए और इसके बाद भी आप आचार्य जी से कनेक्ट हो सकती हैं। शो के बाद आपके मन में और भी कोई सवाल हैं तो आप बाद में भी कॉल करके पूछ सकती हैं।
ठीक है ma'am।
Thank you for calling.
Thank you.
दोस्तों, अगर आपके भी मन में बहुत बेचैनी है, बहुत सवाल हैं, कई तरह के कन्फ्यूजन्स हैं अपनी लव लाइफ को लेकर, अपनी मैरिटल लाइफ को लेकर, तो बिल्कुल परेशान मत होइए, बस फ़ोन उठाइए और इन नंबर्स पे कॉल करिए जो आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। अगर शो के दौरान आपके आचार्य जी से बात नहीं हो पाती है तो टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि शो के बाद भी आप उनको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये लाइन्स 24/7 ओपन है आप ही के लिए। आचार्य जी, बहुत से ऐसे लोग हैं हमसे जुड़े हैं और हमारे शो से जुड़े हैं जो आप तक पहुंचना चाहते हैं, पर वो कॉल नहीं कर पा रहे हैं या उनका कॉल कनेक्ट नहीं हो रहा है, आपसे मिल नहीं पा रहे हैं, तो उन्होंने अपना एक मेल अप, अपनी प्रॉब्लम मेल के ज़रिए आपको भेजी है, तो वो पढ़ के सुनाना चाहूँगी मैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी बिल्कुल, स्वागत है।
नमस्कार आचार्य जी, मेरा नाम रोहन सिंह है और मेरी डेट ऑफ बर्थ 23 दिसंबर 1991 है। टाइम ऑफ बर्थ है 8:30 A M and place है लखनऊ। आचार्य जी, मैं एक लड़की से प्यार करता हूँ, वो मेरे साथ ही काम करती है, लेकिन मैंने आज तक उसे बताया नहीं है कि मैं उससे प्यार करता हूँ। उसका नाम सोनल है और वो काफ़ी रिच फैमिली से बिलोंग करती है। प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए कि मैं क्या करूँ।
चलिए, एक और बढ़िया मौका है यहाँ पे बहुत सारे लोगों को कुछ इंडिकेट करने का। अच्छा बेहतर मेल सेलेक्ट किया भाई, आ, इसके लिए धन्यवाद चैनल को भी। एक्चुअली बहुत आ, बहुत इंटरनल टॉक है ये। सखी पतंग जलता है लेकिन संग संग दीपक जलता है, दोनों ओर प्रेम पलता है। कभी किसी ने पूछा, आप प्रेम में अक्सर समा और पतंगे की बात की जाती है, जो लोग समझते होंगे उन्हें पता चलेगी ये बात। कभी किसी ने पूछा कि भाई वो पतंगा जाके जल जाता है वहाँ, ये कौन सा प्रेम है? ये तो एक तरफी बात हो गई कि एक जाके अपनी जान दे देता है और दूसरा ठीक रहता है। बोले नहीं नहीं, ये सच नहीं है। सच क्या है? बोले सखी पतंग तो जलता है लेकिन संग संग दीपक भी तो जलता है ना। सखी पतंग जलता है लेकिन संग संग दीपक जलता है और दोनों ओर प्रेम पलता है। वास्तविक जब प्रेम होगा ना तो कहना, बोलना, बताना ये बाहरी बातें हैं, इंटरनल बात नहीं है ये, ये अंदर की चीज है प्रेम। अगर सच्चा प्रेम होगा तो सामने वाले को अपने आप पता चलेगा। एक ऐसा इंट्यूशन है ये, ये एक ऐसा सबकॉन्शियस माइंड का हायर लेवल का की व्यवस्था है जो अपने आप आदान प्रदान होती है। इसे बिल्कुल नहीं कहा जाता। जिस प्रकार से सुगंध को रास्ता नहीं बताना पड़ता नाक पे जाने के लिए, ऐसे ही प्रेम की भावनाओं को दूसरे दिल तक पहुंचाने का रास्ता बताने की जरूरत नहीं पड़ती। आपका प्रेम बेहतर है, आपका शुक्र बहुत स्ट्रांग है, परमात्मा की असीम कृपा है। आप थोड़ा सा अपनी चीज़ों को बेहतर करें, कंफ्यूजन से बाहर आए, अपने आप को बेहतर तरीके से प्रेजेंट करें। आप विश्वास रखिए, ईश्वर ने चाहा इसी साल आपका प्रेम आपके सामने होगा और बहुत जल्दी आप दोनों एक होने वाले हैं। लेकिन फिर भी भगवान कृष्ण की आलिंगन मूर्ति वाला एक प्रेम कवच अपने गले में धारण करें, भगवान कृष्ण के जाके दर्शन करें और जब भी उनका कोई भी पर्व आए, एकादशी या अष्टमी, तो उस दिन जाकर के किसी भी विष्णु मंदिर में, भगवान राम के मंदिर में, कृष्ण के मंदिर में, जो भी विष्णु के अवतार मंदिर है, उनमें जाकर के भोग प्रसाद लगावें। नौ विवाहित स्त्रियों को कुछ दान करें। यदि संभव हो सके तो किसी अनाथ आश्रम में जाकर के कुछ द्रव्यादिक दान करें। आपके जीवन में बेहतरी आएगी और बहुत जल्दी आपका प्रेम से प्रेम विवाह तक की यात्रा सफल होगी।
आपने सबको गाइड किया, सबको अपना you know valuable time दिया और एक उम्मीद की किरण सबके मन में जगाई है, जो आई थिंक सबसे पहले ज़रूरी है।
हम्म, हम्म,
कुछ भी हासिल करने से पहले उम्मीद होना बहुत ज़रूरी है and all thanks to you for that.
जी
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, thank you so much to you.
दोस्तों, प्यार में हमेशा उम्मीद बनाए रखिए, कभी निराश मत होइए, कभी हताश मत होइए। इसी होपफुल नोट के साथ अब मुझे दीजिए इजाज़त। हम फिर मिलेंगे lovewithasrology के अगले एपिसोड में। Till then keep smiling, be hopeful and keep watching lovewithasrology.